प्राचीन काल से उन्नीसमी शदाब्धी के प्रारंब थक देश में माल धुलाई और यात्री परिवहन मुख्य रूप से जलमार्ग पर ही निर्भर रहा है। पर बने राष्ट्रीय जलमार्ग एक का मुख्य उद्देश, पवित्र शहर वारानसी को कोल कादा और हल्दिया बंदर काहों से जूड़ना है। देश में जलमार्गों के माध्यम से माल की आवजाही में हाल के वर्षों में उलेखनी अवृध्धी देखी गई। जहां 2013 में ये 18.8 मिलियन टन हुआ करती थी, वहीं 2021-22 में ये बढ़कर 108.76 मिलियन टन हो गई है। जलमार्ग विकास पर योजना फरक्का में एक नया नैविगेशनल लौक का निर्मान करा रहा है। जो की अत्याधुनिक तकनीक से लैस है। ये जहाजूं की सुगम आवजाही सुनिश्चित करेगा। ये नया नैविगेशन लौक 2023 तक बन करता यार हो जाएगा। जलमार्ग विकास पर योजना का मुख्य उद्देश भारी ओध्योगिक कारगों की परिवहन की आवश्चक्ताओं को पूरा करना है। गंगा नदी के किनारे बसे करोणों लोगों को सस्ती, परियाबरन अनुकूल एवं आसान परिवहन व्यवस्था प्रदान करने के उद्देश से जलमार्ग विकास पर योजना दो शुरू की गई है। जलमार्ग विकास पर योजना दो का मुख्य उद्देश, छोटे व्यापारियों, स्थानिय व्यवसाईयों और स्थानिय समुदायों को आसान परिवहन की सुविधा का लाब पॉच्चाना है। भारतीय अंतरदेश्य जलमार्ग प्राधिकरण, राष्ट्रिय जलमार्ग एक बन, साठ से अधिक समुदायक जेटियों का निर्मान करा रहा है। साथ होने वाले व्यापार को बढ़ावा देगा। बांगलादेश सीमा पर बसे धुबरी में 46.69 करोड रुपए के निवेश से स्थाई रोरो टर्मिनल का निर्मान किया गया है। MV सचिन देव बर्मन और MV राने गाइडिन लिव रोरो जहाजों ने माजुली के 144 गाउं के 1,50,000 लोगों के जीवन को बदल दिया है। उत्तर पूर्व में विक्सत ये जलमार्ग का नेटवर्ग इस पूरे क्षेत्र को कोलकादा और हल्दिया जैसे प्रमुख बंदरगाहों से जोड़ने के साथ ही साथ पूरे BBIN क्षेत्र यानि पांगलादेश, हुटान, भारत और नेपाल के लिए एक नया आर्थिक मंच ही तयार करेगा। और कोच्ची के ओद्योगी गलियारे को भी कोच्ची बंदरगाह से जोड़ती हैं। और इस पर जलमार्ग के विकास का काम लगातार चल रहा है। भारत और बांगलादेश के बीच अंतरदेशिये जल ट्रांजिट और व्यापार प्रोटकॉल एक देश के अंतरदेशिये जहाजों को दूसरे देश के निरखारित मार्गों से ट्रांजिट की अनुमती देता है। ये प्रोटकॉल रूट है कोलकाता से सिल्खाट 1720 किलोमेटर, कोलकाता से करीम गंज बदरपुर 1349 किलोमेटर, धुलियन से अरीचा 270 किलोमेटर, सिल्खाट से करीम गंज बदरपुर 1437 किलोमेटर और सोनमुरा दाव कंडी 93 किलोमेटर। जलमार्गों के विगास और उन्हें परिवहन योग्य बनाए जाने से राष्ट्रिय जलमार्ग एक, दो और तीन पर क्रूज परियटन की शुरुआद भी हो गई है इन क्रूज जहाजों ने विभिन तरह के परियटन स्थलूं जैसे बन्य जीव अभियारण्य, एडवेंचर टूरिजम, परियावरण परियटन, हिल स्टेशन, छीलों, एतिहासिक स्मारकों और वारानसी के गौरवशाली घाटों में आने बाले परियटकों की संख्या में आ आतयाग के एक नए अध्याई की शुरूआत हो चुकी है, एवं अमरित काल के अपने 500 मिलियन टन के लक्ष पर IWAI निरंतर अग्रसर है